हेलो दोस्तों, नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल। स्वागत है आपका उस शो में जिसका नाम है भारत एक मौज। मैं हूं आपका होस्ट SanjayRajoura और आइए देखते हैं आज के एपिसोड में कि पिछले कुछ दिनों में क्या-क्या मौजें हमारे सामने आई जिन्होंने हमें ज़िंदगी में हंसाया भी और रुलाया भी। बहुत सारे लोगों ने पिछले वीडियोस में कमेंट्स करे थे कि जी ऑडियो में इको बहुत आ रहा है, तो मेरे ख्याल से वो जो मैंने ईयर का नया बजर बट्टू लगाया था ना, कान का एयरपॉड जिसको कहते हैं, वो उसकी वजह से हो सकता है इको आ रहा हो। तो आज मैं पुराने ट्रेडिशनल मेथड पे पहुंच गया हूँ, वापस से वायर वाला हेडफोन लगा लिया है और उम्मीद कर रहा हूँ इसमें आपको इको नहीं आएगी। इसलिए कहते हैं कि पुरानी चीज़ों को छोड़ना नहीं चाहिए, घर में संभाल के रख लेना चाहिए, कभी भी काम आ सकती हैं। ठीक है, तो आइए देखते हैं इस बार का भारत एक मौज। मेरे प्यारे देशवासियों, आप लोग खुश नहीं हो, आप बहुत दुखी हो। ये मैं नहीं कह रहा हूं, दुनिया में एक सौ उनचास कंट्रीज का सर्वे हुआ हैप्पीनेस इंडेक्स को लेके, जिसमें यह जानने की कोशिश करी गई कि कौन से देश का आवाम कितना खुश है। एक सौ उनचास कंट्रीज के इस लिस्ट में, यानी out of 149 countries India is in the last 10 as far as happiness is concerned. मतलब आप लोग खुश नहीं हो। और ये जो पॉलिटिशियंस आपके पास आके आपसे वोट मांगते हैं किस बेसिस पे कि हम और डेवलपमेंट करेंगे, खैर अब तो हिंदुस्तान में डेवलपमेंट के नाम पे भी वोट नहीं होती है। कहने का मतलब है कितनी भी आप डेवलपमेंट कर लो, कितने भी आप मंदिर बना लो, कितने भी आप गाय गोबर की पूजा कर लो, कितना भी आप जो है अपने संस्कार ढूंढ लो, कितने भी पुरानी सभ्यता में चले जाओ, अगर आप खुशी नहीं हो तो इन सब चीज़ों का फायदा क्या है? हैं? अगर आप चैन से सो नहीं पा रहे हो तो इन त्योहारों का क्या फायदा है? अगर आपकी जिंदगी में और आपके बच्चों की जिंदगी में हैप्पीनेस नहीं है तो इन इलेक्शंस का फायदा क्या है? इस जिंदगी का मतलब क्या है? सारे धर्मगुरु, सारी स्पिरिचुअलिटी आपको खुश रहना सिखाती है, कंटेंट रहना सिखाती है, हैप्पी रहना सिखाती है, लेकिन आज के हिंदुस्तान में आप हैप्पी नहीं है, आप खुश नहीं है। एक सौ उनचास में एक सौ उनतालीसवां नंबर है। अब तक तो हम किसी भी चीज में इस बात पे खुश हो जाते थे कि हम कम से कम पाकिस्तान से तो आगे हैं। जैसे कि करप्शन का मामला हो गया, पहले आता था India का नंबर अगर लास्ट की दो डेढ़ सौ कंट्रीज में अगर India का नंबर करप्शन में एक सौ उनचास भी है तो भी हम प्राउड फील करते थे इस बात से कि पाकिस्तान का एक सौ पचासवां नंबर है, हम कम से कम पाकिस्तान से तो आ गए। जैसे कि पूरी दुनिया में कोई और है ही नहीं कंपीट करने के लिए, हमें सिर्फ पाकिस्तान से कंपीट करना है। ये और दुख का कारण बन गया बहुत सारे लोगों के लिए। अब आप सोचो कि जब फिक्र करते थे लोग पहले कि हम पाकिस्तान ना बन जाएं, हम पाकिस्तान ना बन जाएं, उनका तो जो नाइटमेयर है वो सच से भी ज्यादा सच साबित हो गया। मतलब हम पाकिस्तान को बनना छोड़ो, उसको पीछे छोड़ के आ गए हम हैप्पीनेस में। तो
जब भारत के लोग ये कहते हैं कि वो अच्छे हैं, वो खुश हैं और सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तो आप समझ जाइए कि इनमें से ज्यादातर लोग झूठ बोल रहे हैं।
दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में एक फिल्म बड़ी चर्चा में है, कश्मीर फाइल्स। मैंने सोचा था इसके बारे में मुझे बोलने की क्या ज़रूरत है, सारी दुनिया इसके बारे में बोल चुकी है, पूरे टीवी चैनल इसके गुण गा रहे हैं, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री, गृह मंत्री और नाना प्रकार के मंत्री इस फिल्म के बारे में बात कर रहे हैं। फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया गया है कि सबको ये फिल्म देखनी चाहिए। और जो आपको पता है कैसी फिल्मों को टैक्स फ्री करा जाता था, मतलब जो देश में एकता बढ़ाती थी उन फिल्मों को टैक्स फ्री करा जाता था। और ये फिल्म क्या कर रही है ये मुझे बोलने की ज़रूरत नहीं है, आपको जगह जगह देखने को मिल रहा होगा। फिल्म की जो है जो स्क्रीनिंग होती है उसके बीच में नारे लगने लग जाते हैं और लोग के मन में एक अजीब सा उबाल उफान आ जाता है उनके खून में कि वो कुछ कर गुजरने को तैयार हो जाते हैं। और बेसिकली पब्लिक बहुत इमोशनल हो जाती है, बहुत सारे लोग तो रोने भी लग गए हैं थिएटर में। इसके बहुत सारे वीडियोस आपको देखने को मिले होंगे। मुझे थोड़ा अजीब ये लगता है कि पिछले दो सालों में इस देश के अंदर इतना जुल्म हुआ है, चाहे आप Covid को ले लें, हैं, उससे पहले डेमोनेटाइजेशन को ले लें, Covid में मतलब ऐसी ऐसी तस्वीरें दिखी हैं जिसमें ऊपर से देखा गया है तो लाशें ही लाशें बिछी हुई हैं, लोग अस्पताल के दरवाजों पे मर गए हैं, लोगों को घरों में ऑक्सीजन नहीं मिली। मेरे ख्याल में शायद ही कोई घर ऐसा होगा जो अफेक्टेड नहीं रहा होगा Covid से, हैं। और उससे पहले जब लॉकडाउन लगा, शदीद दिक्कतें लोगों को पेश पेश आई, मजदूरों को अपने घर चल चल के जाना पड़ा, कोई उनको सहूलियत नहीं दी गई है, कुछ तो रास्ते में ही मर लिए, कुछ ट्रेन से कट लिए, लोगों ने इतनी परेशानियां झेली, लेकिन किसी के आंसू नहीं निकले, किसी को दुख नहीं हुआ उतना दुख जितना कश्मीर फाइल्स देख के हो रहा है। क्योंकि ये जो चीज़ें सारी मैंने बताई हैं ये भी फाइल्स ही हैं, demonetisation file, lockdown file, Covid file, oxygen file, ये सब फाइलें हैं। इनको इनके बाद ये तो आंखों के सामने हो रहा था भाई, अभी हो रहा था, उसको देख के कोई गमगीन नहीं हुआ, उसको देख के किसी को दुख नहीं हुआ, लेकिन इस फिल्म को देख के ऐसा क्या हो गया कि आप जो है रोने ही लग गए वहां पे। अब ये फिल्म टैक्स फ्री कर दी गई है तो मतलब समाज के उत्थान के लिए करी जाती थी फिल्में तो टैक्स फ्री, अब ये कर दी गई है। अब बीजेपी के कुछ छुटभैया नेता हरियाणा में इस फिल्म की तो वो तैश में आ जाते हैं ना, छुटभैया नेता होते हैं उनको मतलब आपको पता ही है वो बड़े बड़े होर्डिंग जो पोस्टर्स लगे होते हैं छोटे छोटे शहरों में कि भाई इनको जो है सचिव बनाने के लिए धन्यवाद प्रधानमंत्री, और फिर सारी फोटो लगी होती है। तो जितने छुटभैया नेता होते हैं उस इलाके के, उन सब की फोटो वहां पे लगी होती है। और बेसिकली वो वहां के बेरोजगार होते हैं जिनकी पॉलिटिकल एस्पिरेशंस होती हैं। अब हरियाणा बीजेपी के ऐसी कुछ छुटभैया नेताओं ने तैश में आके ऐलान कर दिया कि भाई फिल्म तो टैक्स फ्री हो गई, अब हम इस फिल्म की ना फ्री स्क्रीनिंग करेंगे। इस बात से कश्मीरी पंडितों का जो इंसाफ दिलाने का बीड़ा जो अपने कंधे पे उठा के जो चले थे, बीड़ा उठा के चले थे विवेक अग्निहोत्री जी, उनके अंदर का फिल्म मेकर चुप रह के सडनली उनके अंदर का बिजनेसमैन जाग गया और उन्होंने अपील करी मतलब सीएम खट्टर साहब से और एक दो बड़े बीजेपी लीडर से कि फिल्म जो है ना ऐसे फ्री में नहीं दिखानी दिखाई जानी चाहिए, टिकट लगना चाहिए, पीसफुली लोग टिकट खरीदें और उसके बाद फिल्म देखें। मतलब आप एक तरफ तो आप ये बात करते हैं कि ये फिल्म जो है एक एजेंडा, कि खुद विवेक अग्निहोत्री ने बोला है कि मेरा एक एजेंडा है, मैं सिर्फ फिल्म मेकर नहीं हूँ, मेरा एक एजेंडा है। ठीक है, अब वो फिल्म एजेंडा ही तो पूरा कर रही है यार, अगर वो वहां पे फ्री में लोगों के पास जा रही है तो आपको तो खुश होना चाहिए कि आपका एजेंडा लोगों तक पहुंच रहा है। लेकिन ना बीवी ना बच्चा ना बाप बड़ा ना भैया, the whole thing is that भैया सबसे बड़ा रुपया। कश्मीरी पंडित की बात करते रहेंगे बाद में, पहले पैसा तो कमा लें। दोस्तों, महाराष्ट्र बीजेपी यूनिट के प्रेसिडेंट चंद्रकांत पाटिल ने एक ऐसी बात करी है जिसके आ, मतलब सुनने के बाद जो है ना दुनिया के बड़े-बड़े जो डॉक्टर जो है ना सोच में पड़ जाएंगे। देखो, ये तो आपको पता ही है कि मोदी जी सोते बहुत कम हैं और देश के लिए जागते रहते हैं, उन्हें देश की इतनी चिंता है, बहुत काम करते हैं मोदी जी और दो-दो घंटे सोते हैं। चंद्रकांत पाटिल जी ने बोला कि मोदी जी दो घंटे सोते हैं, ये तो बात हमें पता ही है, लेकिन उन्होंने कहा है कि वो एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं कि ताकि जिससे वो सोए ही ना और ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वो देश के लिए काम करते रहें। मतलब जो बड़े-बड़े डॉक्टर्स हैं जो स्लीप के फील्ड में काम करते हैं, वो हमेशा बोलते हैं कि भाई अगर आप कम सोओगे तो आपकी आउटपुट कम हो जाएगी, आप थके थके रहेंगे। लेकिन हमारे मोदी जी कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। आप समझ एक्सपेरिमेंट समझते हैं कि वो पूरे साइंटिफिक प्रिंसिपल्स पे बेस्ड होता है। मोदी जी एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जिसमें वो ऐसा ट्रेन कर रहे हैं कि भाई वो सोए ना और 24 घंटे काम करते रहें। मतलब वो एक ऐसे, इसको मानव नहीं कहेंगे, मतलब वो मानव से रोबोट में ट्रांसफॉर्म होना चाह रहे हैं कि जिसको सोने की कोई ज़रूरत ही नहीं है, जिसको देश की लिए जिसको 24 घंटे भी कम पड़ रहे हैं। ठीक है, तो वो, वो उन 24 घंटों को 5 मिनट भी सो के वेस्ट नहीं करना चाहते। ये किसी इंसान के बस की बात नहीं है। दैविक शक्तियों में तो मैं बिलीव नहीं करता, लेकिन मैं रोबोटिक्स में ज़रूर बिलीव करता हूँ। तो आप थोड़े दिन वेट कीजिए, आपको मोदी जी की जगह एक रोबोट मिलेगा जो एक सेकंड नहीं सोएगा और 24 घंटे सातों दिन देश की सेवा में बीप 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 ए ओ ओ ओ ओ ये करता रहेगा। दोस्तों, अगर मोदी जी के बारे में आ, आपको सब कुछ नहीं पता है, आ, वैसे तो मैं मान नहीं सकता कि इतनी पब्लिसिटी और इतने टीवी चैनल्स और इतने न्यूज़ चैनल्स, अखबार, होर्डिंग शोर्डिंग लगा लगने के बाद, बाल नरेंद्र कॉमिक निकलने के बाद, इतनी सारी चीज़ें होने के बाद ऐसा हो नहीं सकता कि आपके, आपको मोदी जी के बारे में सब कुछ ना पता हो। लेकिन फिर भी अगर आपको नहीं पता है तो एक वेबसाइट लॉन्च हुई है which is called untold stories of PM Narendra Modi. मतलब और भी स्टोरीज हैं जो आपको पता नहीं, क्यों हमें तो सब पता है कि कब इन्होंने चाय बेची, कब ये फिर इन्होंने भिक्षा मांगी अपने खर्चे पानी के लिए, कब जो है ये जंगलों में गए। फिर हमें ये भी पता है कि ये बांग्लादेश के लिबरेशन के लिए सत्याग्रह पे बैठे थे और अरेस्ट भी हुए थे। <clears throat> फिर हमें पता है कि इन्होंने डीयू से ग्रेजुएशन किया। फिर हमें मालूम है कि उसके बाद उन्होंने फिर स्ट्रगल किया है।
इनका हर जगह से नाता है, मतलब जहाँ पे भी जाते हैं इनका वहाँ से पुराना नाता होता है। इनकी ड्रेस से आपको पता चल चुका है कि मतलब he is very conscious about what he is wearing और सब कुछ इनको स्टाइल में चाहिए। इनका पेन भी हमको मालूम है कि कौन सा इस्तेमाल करते हैं, इनकी घड़ी भी हमको मालूम है, इनकी गाड़ी भी हमको मालूम है, इनका उठना बैठना, कौन से पक्षी को खाना खिलाते हैं, खिलाना पसंद है इनको, वो पता है हमको। और तो और ये भी पता है हमको कि आम काट के खाते हैं या चूस के खाते हैं। फिर भी कुछ बचा हुआ है अगर जानने के लिए कि PM मोदी के बारे में और कुछ भी है इंफॉर्मेशन, तो please check this website out. ये अभी अभी लॉन्च हुई है। आपका ज्ञान में, आपके ज्ञान में और वृद्धि होगी, आप और सम्मान करेंगे अपने प्रधानमंत्री का, क्योंकि ऐसी ऐसी कहानियां आपको सुनने को मिलेंगी जो आप कभी सोच भी नहीं सकते। वैसे तो दोस्तों इस प्रोग्राम का नाम है भारत एक मौज, लेकिन आपको मालूम है भारतीय ऐसे हैं कि जहां जहां जाते हैं मौजों की लाइन लगा देते हैं। तो एक एक्सेप्शन करते हुए आपको बाहर की एक मौज सुनाता हूं जो हिंदुस्तानियों ने बाहर करी है। बहरीन नाम का एक मुल्क है, वहां पे हिंदुस्तानियों ने एक रेस्टोरेंट खोला हुआ है काफ़ी सालों से, और उस मुल्क में वहाँ उस रेस्टोरेंट के मैनेजर ने एक महिला जो लोकल थी, जो हिजाब पहन के उस रेस्टोरेंट में खाना खाने जा रही थी, उसको घुसने से रोक दिया। एज अ रिजल्ट मतलब वो रेस्टोरेंट को बंद करना पड़ा, वो मैनेजर को सस्पेंड करना पड़ा, माफ़ी मांगनी पड़ी। लेकिन फिर भी आप कॉन्फिडेंस देख रहे हो, कॉन्फिडेंस तो एक चीज़ है, ये ओवर कॉन्फिडेंस है। मतलब आप अपने यहाँ तो जो गंद कर रहे हो वो ठीक है, लेकिन बाहर जाके थोड़ी कर सकते हो। मगर क्या करें यार, ऐसी ब्रिगेड की जमात लग गई है जो एक्चुअली में ये सोचने लगे हैं कि दुनिया का हर नेता मोदी जी के सामने हाथ जोड़ता है, हिंदुस्तान जो है विश्व गुरु बन गया, वो कहीं पे कुछ भी कर सकते हैं, किसी के देश में जाके कुछ भी बोल सकते हैं, कैसा भी बिहेवियर कर सकते हैं, कैसा भी बर्ताव लोगों के साथ कर सकते हैं। पापा है ना, पापा सब देख लेंगे, पापा सब संभाल लेंगे, क्योंकि बाकी पूरी की पूरी दुनिया पापा से डरती है, पापा के सामने हाथ जोड़ती है। पापा कौन है बताने की जरूरत ही नहीं है। तो दोस्तों ये था इस बार का भारत एक मौज। उम्मीद करता हूं कि इस बुजुर्ग को कान में लगाने से संस्कार आ गए होंगे वीडियो में और इको कम हो गया होगा। और अगर अभी भी इको कम नहीं है तो प्लीज़ ज़रूर लिख दीजिए, फिर मैं और इससे भी बुजुर्ग कोई और ढूंढूंगा। जितना बुजुर्ग होगा हो सकता है उतने संस्कार वापस आए। ये थी इस बार की मौजें। देखते रहिए इस प्रोग्राम को जिसका नाम है भारत एक मौज, और अपने चारों तरफ भी मौजों को निरंतर देखते रहिए। आप सब भी अपना खुद का प्रोग्राम बना सकते हैं, इतनी सारी मौजें इस देश में भरी पड़ी हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक थोड़ा हैप्पीनेस इंडेक्स पे ध्यान दीजिए और खुश रहना सीखिए।
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए भारत एक मौज।
रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया मोदी मेल।
चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल। मज़े में फिर भी ले चटकारे भारत एक मौज। अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस। महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिम रखबर मांगे जान के भिक्षा रोज। अरे काठ के उल्लू बन गए राजा भारत एक मौज। अरे मन की बात करे हर संडे बिना किसी के रोक।
आम नागरिक कुछ भी बोले।
लो आ गई।
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ। पर कावड़ियों पे फूल की चादर भारत एक मौज। अरे भारत एक मौज, अरे भारत एक मौज, अरे भारत एक मौज, अरे भारत एक मौज।
अरे।